Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं hare lahsun ka achar और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंड्स। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिया है हमने हरी मिर्च। हरी मिर्च 100 ग्राम के करीब है और यहाँ पर 250 ग्राम हरा लहसुन है और साथ में है 150 ग्राम के करीब अदरक। और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हमने धुल लिया है। अब इनको कट कर लेंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में। और ये देखिए हमने कट कर लिया है कुछ इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में। साथ में अदरक को भी इस तरह से टुकड़ों में कट कर लिया है। आप देख सकते हैं कि इसकी साइज़ क्या है। बस इसी तरह के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं अभी। और साथ में मिर्च के भी टुकड़े हमने कर लिए हैं। और अब इन सारी चीज़ों को हम एक घंटे के लिए धूप में सुखा लेंगे, यानी इन्हें हमें धूप देना है ताकि इसकी सारी जो नमी है वो सूख जाए अच्छे से। पानी जो लगा है, जिस पानी से हमने धुला था तो वो पानी थोड़ा बहुत इसके अंदर रह जाता है, तो वो पानी अच्छी तरह से इसके अंदर से सूख जाना चाहिए। तो हम इसे धूप में ले जा कर के एक घंटे के लिए रख देंगे। इस अचार को लंबे समय तक सेफ रखने के लिए इसके मॉइस्चर को हटाना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए इसको धूप में रख देते हैं। इसको अच्छी तरह से जल्दी सुखाने के लिए हमें सूती कपड़े पे इस तरह से दूर दूर फैला करके रख देना है ताकि ये जल्दी से सूख जाए। अब ये सूख चुका है तो लेकर के चलते हैं kitchen की ओर। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से इसका मॉइस्चर निकल चुका है, यानी ये अच्छी तरह से सूख चुका है। बस इसी तरह का हमें चाहिए। अब यहाँ पर यूज़ करेंगे हम ओखली का, यानी खलबट्टे का। तो यहाँ पर खल हमने ले लिया है और इसको आप खल में ही बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगा। आप मिक्सचर में पीसेंगे तो बहुत महीन हो जाता है, यानी जिस तरह का हमें चाहिए उस तरह का नहीं होता है। तब इस ओखली में हम डालेंगे इस कटे हुए लहसुन को, थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और कूटते जाएंगे। इस अचार को वाराणसी में खुनुआ भी बोलते हैं और इसे खुनुआ इसलिए भी बोला जाता है कि इसको हम ओखल में खन करके यानी कूट करके बनाते हैं। और कूट करके बनाया हुआ ये अचार बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। और आप देख सकते हैं कि इस तरह से धीरे-धीरे हाथों की सहायता से हम कूटते हैं। मेहनत तो लगती है लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही गजब का चटपटा आता है। तो इसको इसी तरह से कूटते जाएंगे। कूटने के बाद ये कम होता जाएगा और इसी तरह से हम कूटते जाएंगे, कम होता जाएगा और बाकी के लहसुन को डालते जाएंगे।
तो यहाँ पर लहसुन हमारा कुट चुका है और इसी तरह से हमें दरदरा सा कूटना है, एकदम महीन नहीं करना है और इसी तरह से दरदरा रहने देंगे। अब हम इसके अंदर डाल देंगे अदरक, निकालना नहीं है, बस इसमें हम अदरक डालते जाएंगे और इसे भी कूटते जाएंगे। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक करें, शेयर करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो इसी तरह से हम सारे अदरक को भी कूट लेंगे। तो अदरक कुट चुका है, अब हम डालेंगे सबसे आखिर में मिर्च को और इसे भी हम कूट लेंगे। इस लहसुन के अचार को आप तुरंत बना करके तुरंत खा भी सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम समय में तैयार हो जाता है। और यहाँ पर फाइनली सब कुछ अच्छी तरह से कुट चुका है और आपको दिखा दें कितना अच्छी तरह से दरदरा कुटा हुआ है। बस इसी तरह से हमें कूटना है, बहुत ज़्यादा हमें इसको कूट करके महीन नहीं बनाना है, बस इसी तरह का चा-, चाहिए। अब हम इसे निकाल लेते हैं एक थाली में। अब यहाँ पर ऐड करेंगे कुछ मसाले, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच kalonji, दो चम्मच आमचूर पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। स्वाद अनुसार तो ठीक है, पर थोड़ा सा नमक इसमें हम अधिक रखेंगे क्योंकि किसी भी अचार में नमक थोड़ा अधिक रहता है तो चटपटा सा बनके तैयार होता है। अब यहाँ पर चौथाई चम्मच डालेंगे हींग और इससे फ्लेवर बहुत ही गजब का आता है। अब सारी चीज़ों को कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। और आप इस तरह से यदि इस अचार को बनाएंगे ना फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। और सबसे आखिर में करेंगे एक काम और, डालेंगे इसमें सरसों का तेल। और सरसों के तेल को हमने गर्म कर लिया था अच्छी तरह से और फिर से इसे ठंडा कर दिया है। इसके बाद हमने इस अचार में इसका यूज़ किया है और तेल की मात्रा 50 से 60 एम एल रखी है। और यदि लंबे समय तक आप स्टोर करना चाहते हैं तो इसमें 100 एम एल के करीब तेल डालिए और इसे अच्छी तरह से करेंगे मिक्स। और एक ट्रिक और है इसे लंबे समय तक स्टोर करने के लिए, इसे बीच-बीच में आप धूप दिखाते रहें, इससे अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है और लंबे समय तक चलता है। और इसे आप तुरंत बना करके तुरंत खा भी सकते हैं। ये इस तरह का अचार है, किसी तरह का वेट करने की ज़रूरत नहीं है। और ये अचार हमारा हो गया है पूरी तरह से रेडी। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छी तरह से तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। और इसे अब हम स्टोर करेंगे किसी कंटेनर में। यहाँ पर हम स्टोर कर रहे हैं, एक प्लास्टिक का कंटेनर है ये। इसके अंदर आप लंबे समय तक रखना चाहते हैं सेफ तो ग्लास के कंटेनर में सेव करें, रखें, स्टोर करें। और ये तो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, इसलिए हम इसको प्लास्टिक के कंटेनर में स्टोर कर रहे हैं।
और ये तैयार होने के बाद कम से कम दो दिन का धूप इसे ज़रूर दें। और ये पूरी तरह से रेडी है खाने के लिए भी। तो इस तरह से आप बनाएं और इंजॉय करें इस अचार को। तो यदि आपको ये मेरी recipe पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।
और हाँ फ्रेंड्स, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।